नमस्कार, जी कैपिटल में आपका स्वागत है। आज है 21 अगस्त और आप लोगों के लिए एक नई वीडियो। फ्रेंड्स, आज बात करेंगे एक पेनी शेयर की जिसने अपने निवेशकों को चंद महीने में ही अमीर बना डाला। तो फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं विकास मल्टीकॉर्प की। फ्रेंड्स, सबसे पहले इसके प्राइस चार्ट पर इसके प्राइस मूवमेंट को देखेंगे, उसके बाद इसके फाइनेंशियल को देखेंगे, फिर अपनी कमेंट्री देंगे जिसमें बताया जाएगा कि निवेशकों को क्या करना चाहिए, उन्हें सेल करना चाहिए, उन्हें होल्ड करना चाहिए या उन्हें बाई करना चाहिए। तो आइए शुरू करने से पहले एक बार इस कंपनी के प्रोफाइल को देख लेते हैं। तो यहाँ देख रहे हैं कि इसकी मार्केट कैप एक हज़ार बावन करोड़ की है और करंट प्राइस पंद्रह रुपये पचासी पैसे की है। तो फ्रेंड्स, बावन वीक हाई और लो की बात करें तो बावन वीक की हाई जो है वो पंद्रह रुपये इक्यानवे पैसे है और बावन वीक की लो जो है वो पॉइंट नाइन जीरो मतलब नब्बे पैसे की है। इसकी बुक वैल्यू इक्यासी पैसे की है और इसकी जो पी है वो सात सौ दस पॉइंट फाइव सेवन लगभग सात सौ ग्यारह की है। तो फ्रेंड्स, आप समझ सकते हैं कि एक पेनी शेयर जिसकी पी रेशियो 710.57 है तो किस प्रकार की कंपनी रही है और किस प्रकार से उसने रिटर्न दिया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ देखेंगे कि इसके आर ओ सी 7.65% है और आर ओ ई 2.76% है। फेस वैल्यू एक है और इसकी सेल्स ग्रोथ तीन सालों में 15.62% की है। तो फ्रेंड्स, ये रही कंपनी के बारे में एक ओवरऑल जानकारी। लेकिन कंपनी के अगर रिटर्न की स्थिति को देखेंगे तो और चीज़ें स्पष्ट हो पाएंगी। तो सबसे पहले इसके कारोबार को देख लेते हैं। तो कारोबार में फ्रेंड्स हम यहाँ ही देख रहे हैं कि बाइंग क्वांटिटी पाँच लाख सैंतालीस हजार नौ सौ इक्कीस शेयर की लगी हुई है, सेलिंग क्वांटिटी नील है। टोटल जो ट्रेडेड वॉल्यूम है वह तेरह लाख चौवालीस हजार एक सौ सतहत्तर की है और लगभग चौरानवे पॉइंट टू फोर परसेंट का इसमें डिलीवरी हुआ है, क्योंकि जो डिलीवरेबल क्वांटिटी है वह है बारह लाख छियासठ हजार सात सौ छिहत्तर शेयर की। तो फ्रेंड्स, यहाँ जो ट्रेड सेटअप को देख करके लग रहा है और इसके ऑर्डर बुक को देख करके लग रहा है कि इसमें माल की स्कार्सिटी है और इसमें सेलिंग क्वांटिटी नहीं है, प्राइस में मजबूती है, इसके बाद भी ज़बरदस्त डिलीवरी चल रही है। लेकिन इसके हिस्टोरिकल डाटा को देखेंगे तो कुछ और चीज़ें निकल के आएंगी। तो हिस्टोरिकल डाटा में हमने जब एक महीने का डाटा लगाया तो यहाँ पर चार दिनों का डाटा उपलब्ध है जो 18 अगस्त, 19 अगस्त, 20 अगस्त और 21 अगस्त का है। तो इन चार दिनों के डाटा को देख करके जो चीज़ें समझ में आ रही हैं कि 18 अगस्त को इसमें दो करोड़ बयालीस लाख पचपन हजार दो सौ सैंतीस शेयर की ट्रेडिंग हुई थी, लेकिन उसके बाद लगातार क्रमशः इसकी वॉल्यूम गिरते जा रही है। सतहत्तर लाख 22 लाख, इसके बाद बिल्कुल 13 लाख। फ्रेंड्स समझिए, कहाँ तो दो करोड़ बयालीस लाख और चार दिनों के अंदर ही यह तेरह लाख चौवालीस हजार पे आ गई और इसके बाद भी इसमें सेलिंग क्वांटिटी नहीं है, बाइंग क्वांटिटी लगी हुई है, तो एक अजीब सी वॉल्यूम की ट्रेंड दिख रही है जो इसके लिए एक निगेटिव सीन क्रिएट कर रहा है। फ्रेंड्स, अब इसके प्राइस मूवमेंट को देखें तो चीज़ें और स्पष्ट हो पाएंगी। तो आप देखेंगे कि इस कंपनी की लिस्टिंग लगभग 6 मई 2019 को दिख रहा है। उसके बाद अपनी लिस्टिंग प्राइस से गिरावट ही गिरावट दर्ज की है और फाइनली आ करके ये 90 पैसे तक आकर के गिरा है। फिर यहाँ से इसमें एक तेजी आती है और तेजी इतनी ज़बरदस्त आती है कि यह लगभग अपने न्यूनतम स्तरों से 17 से 18 गुना मुश्किल से 4 महीनों के अंदर पहुंच जाता है। तो फ्रेंड्स, ये रही इसकी एक ज़बरदस्त मल्टी बैगर रिटर्न। जिन लोगों ने भी 80 पैसे 90 पैसे पे इसमें निवेश किया होगा, निश्चित रूप से आज वो मालामाल हो गए होंगे, आज वो अमीर बन गए होंगे। फ्रेंड्स, अब इसके फाइनेंशियल पोजीशन को देखें तो चीज़ें और स्पष्ट होंगी। तो यहाँ मैं जो देख रहा था वो देख रहा था कि इसकी नेट सेल्स जो है वो घटी हुई है। कितना? चौरासी परसेंट से घटी हुई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 110 परसेंट घटा है। लेकिन इंटरेस्ट में अच्छी बात रही है कि जो इंटरेस्ट संतानवे लाख रुपए देता था वो अब की बार बेरासी लाख रुपए देना पड़ा है, तो थोड़ी सी इसमें राहत रही है। एक्सेप्शनल आइटम्स 100% है और friends stand alone net profit जो है वह minus three three point three three percent कम हुआ है, जो 12 लाख रुपए से घट करके 8 लाख रुपए हो गई है। तो फ्रेंड्स, आप समझ सकते हैं कि एक कंपनी जो 1000 करोड़ से ऊपर की मार्केट कैप रखती है और वो प्रॉफिट 8 लाख रुपए और 12 लाख रुपए मैनेज करती हो, तो समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम है कंपनी के अंदर। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की भी बात करें तो वो भी माइनस बारह पॉइंट थ्री वन परसेंट रहा है, जो सेवन पॉइंट थ्री एट परसेंट से घटकर माइनस फोर पॉइंट नाइन थ्री हो गया है। मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन निगेटिव हो चुका है। फ्रेंड्स, अगर डिटेल से इसके फाइनेंशियल रिपोर्ट को देखें तो आप यहाँ देखेंगे कि सितंबर 2019 में इसकी नेट सेल्स इक्यावन करोड़ छिहत्तर लाख रुपए की होती थी, जो दिसंबर 19 में सैंतालीस पॉइंट वन फोर करोड़ की हो गई और मार्च 20 में 33.44 करोड़ की हो गई और जून 20 आते आते फ्रेंड्स 3.65 करोड़ की हो गई। तो फ्रेंड्स, आप देखिए यहाँ पर मुश्किल से एक साल भी नहीं हुआ है तब तक ये अपने 51.76 करोड़ के नेट सेल्स से गिर करके मात्र 3.65 करोड़ की सेल्स बची हुई है। तो आप इससे समझिए कि इसके बिजनेस का बिल्कुल ही लग रहा है कि जमीन खिसक चुका है और इसकी बिजनेस लगातार गिरते जा रही है। फ्रेंड्स, अगर इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो आप यहाँ देखेंगे कि 1.58 करोड़ जो होता था वो आज की तारीख में 0.18 करोड़ के लॉस में है। तो फ्रेंड्स यहाँ भी ये निगेटिविटी दिख रही है। और फ्रेंड्स यहाँ अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट मैनेज करने में सफल हो गए हैं क्योंकि इनका इंटरेस्ट कम देना पड़ा है। आप यहाँ देखेंगे कि एक करोड़ तेरह लाख रुपए जो इंटरेस्ट देते थे वो एक करोड़ पाँच लाख देना पड़ा दिसंबर उन्नीस में, एक करोड़ चौरासी लाख देना पड़ा इन्हें मार्च बीस में, लेकिन जून बीस में इन्होंने मात्र बिरासी लाख रुपए का इंटरेस्ट दिया है। तो इंटरेस्ट कम देने से वो निश्चित रूप से प्रॉफिट पर असर हुआ है। कारोबार तो कुछ हुआ नहीं है। कारोबार आप देख सकते हैं कि 51.76 करोड़ से घट करके 3.65 करोड़ रह गया है, तो कारोबार तो बिल्कुल ही खत्म हो चुका है। लेकिन नेट प्रॉफिट मैनेज करने में इनका बैलेंस शीट सफल रहा है। अब फ्रेंड्स इस प्रकार की कंपनी के ऊपर अब आप बोलेंगे कि इसकी कमेंट्री दीजिए कि इसमें हमें अब क्या करना चाहिए, तो मेरे हिसाब से जिन लोगों ने भी निचली स्तरों पर इसमें निवेश किया है उनको बहुत अच्छा मुनाफा हो चुका है। वैसे आजकल एक ट्रेंड चल रहा है जो बहुत चिंता का विषय है और आज Shaktikanta Das Reserve Bank of India के गवर्नर ने भी बोला है कि मार्केट में जो शेयर बाजार की तेजी है वह एक्चुअल स्थिति से बिल्कुल मेल नहीं खा रही, तो आने वाले दिनों में बाजार में बहुत बड़ी गिरावट हो सकती है। और इन चीज़ों के ऊपर आप समझ सकते हैं कि यहाँ भी उसी ट्रेंड के ऊपर यहाँ पे चल रहा है कि जो भी कंपनी अपने रिजल्ट बिल्कुल ख़राब देती है उसका कल से शेयर बाजार में बिल्कुल तेजी हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये चीज़ें कम से कम हमारे जैसे जो छोटे एनालिसिस हैं उनकी समझ में नहीं आ रहा कि जब कंपनी ठीक से परफॉर्म नहीं कर रही, जब कंपनी मुनाफा नहीं दे रही, तो उसके शेयर प्राइसेस में तेजी कहाँ से हो रहा है। तो फ्रेंड्स अगर इसकी जानकारी आपको हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख करके अवश्य बताएं, हम उसका स्वागत करेंगे, हम भी आपसे सीखेंगे, हम भी आपसे जानेंगे। लेकिन मेरा विकास मल्टीकॉर्प स्टॉक के ऊपर केवल एक लाइन की कमेंट्री है कि आप अगर इसमें निचली स्तरों पर निवेश कर चुके हैं और आपने इसमें अच्छा मुनाफा कर लिया है तो अपनी प्रॉफिट को बुक कर लीजिए। नए निवेशक इससे दूर रहें और होल्ड करने की स्थिति तभी हो सकती है जब आप इसमें अपने 50 परसेंट सिक्सटी परसेंट का मुनाफा बुक कर लें और आप अच्छा इसमें अगर मुनाफा बुक कर लेते हैं तो कुछ शेयर इस कंपनी के अंदर होल्ड की स्थिति में छोड़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये रही मेरे तरफ से एक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन। इस इंफॉर्मेशन के आधार पर आप अपनी एक रिसर्च करें, आप अपनी एक स्टडी करें और उस स्टडी उस रिसर्च के आधार पर कोई भी निवेश संबंधी फाइनल निर्णय लें। और मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो कमेंट्स करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन प्रेस करना ना भूलें ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय हिंद, जय भारत।